हेलो बच्चों, शीतकालीन अवकाश गृह कार्य में आज विषय है हिंदी कक्षा पाँच और दिनांक है आठ जनवरी 2021 शुक्रवार। पहला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित शब्दों का उपयोग करते हुए एक स्वरचित कहानी का निर्माण कीजिए। आपको नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, इन शब्दों का प्रयोग करते हुए आपको एक कहानी बनानी है। जैसे पौधा, सूरज, पानी, पत्ती, फूल और फल। इन सब, इन शब्दों का प्रयोग करते हुए हम एक कहानी बनाएँगे इस तरह से। ये इसका उत्तर है। एक दिन मोहित और उसके पापा ने गमले में एक अमरूद का पौधा लगाया। मोहित ने कहा कि पापा, हम इस पौधे को कहाँ रखें? पापा ने कहा कि पौधे को बढ़ने के लिए सूरज की रोशनी, पानी और मिट्टी से पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। मोहित ने कहा कि पापा, हम इस पौधे को छत पर रखेंगे, वहाँ इसे ये सब चीज़ें मिलेंगी। मोहित और पापा ने पौधे को छत पर रख दिया और कुछ ही दिनों में पौधे से नए पत्ते, फूल, फल निकल आए। मोहित बहुत खुश हुआ और उस पौधे की देखभाल करने लगा। इसी तरह से आप अपनी भी इन शब्दों को मिलाकर कोई भी कहानी बना सकते हैं। प्रश्न दो, चाय बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है तथा चाय कैसे बनाई जाती है पता करके लिखिए। देखिए, सभी चाय पीते होंगे तो आपको पता होगा कि चाय बनाने के लिए हमें कौन कौन सी सामग्री की आवश्यकता होती है। तो चाय बनाने के लिए हमें जो सामग्री चाहिए वह है पानी, चाय पत्ती, चीनी, दूध, अदरक व इलायची की ज़रूरत होती है। इसके अलावा जो विधि है चाय बनाने की वो इस प्रकार से है कि बर्तन में दो कप पानी और आवश्यकता अनुसार दूध डालें। अब इसे गैस पर उबलने रखें। जब दूध और पानी के मिश्रण में एक उबाल आ जाए तो गैस धीमी कर दें। फिर मिश्रण में दो से तीन चम्मच चाय पत्ती, एक चम्मच कुटी हुई अदरक और कुटी हुई एक छोटी इलायची डालें। चाय कुछ देर तक दो तीन मिनट तक धीमी आंच पर पकाएँ। इसके बाद गैस बंद कर दें और फिर चाय को कप में छान कर सर्व करें। आप किस तरह से चाय बनाते हैं, आप अपनी विधि भी लिख सकते हैं जिस तरह से आप चाय बनाते हैं। हेलो बच्चों, शीतकालीन अवकाश गृह कार्य में आज हमारा विषय है गणित, कक्षा पाँच, दिनांक है आज आठ जनवरी 2021। पहला हमारा प्रश्न होगा, गतिविधि है। अक्सर कहा जाता है अगर धन खो जाता है तो कुछ भी नहीं खोता है, लेकिन अगर स्वास्थ्य खो जाता है तो सब कुछ खो जाता है। फिट रहने के लिए हमारे पास स्वस्थ भोजन होना चाहिए। इन्हें अपने दैनिक आहार का हिस्सा बनाएं। निम्न तालिका में वह सब लिखें जो आप एक हफ्ते में खाएंगे। आपको यह तालिका पूरी करनी है अपने डेली के खाने के हिसाब से कि आप नाश्ता यानी कि ब्रेकफास्ट में क्या खाते हैं, दोपहर का भोजन यानी कि लंच में क्या खाते हैं और डिनर यानी कि रात के खाने में क्या खाते हैं। जैसे सोमवार को आप नाश्ते में लिख सकते हैं जैसे अंकुरित दालें, अंकुरित दालें। दोपहर के भोजन में आपने खाया चावल और छोले। और रात्रि भोजन में आपने खाया जैसे दाल और रोटी। इसी तरह से आप मंगलवार को लिखेंगे, जैसे आप सुबह कोई भी फल खा सकते हैं, जैसे आपने सेब खाए नाश्ते में और दूध पिया, तो ये लिखेंगे। दोपहर के खाने में आप लिखेंगे रोटी और सब्जी, और रात के खाने में आपने लिखा जैसे दलिया। इसी तरह से बुधवार को जैसे आपने दो, बुधवार को जैसे आपने खाया अंकुरित दालें, दोपहर में आप खाएँगे जैसे चावल और राजमा, और रात को आपने खाई रोटी और सब्जी। तो इस तरह से करते हुए आप ये तालिका पूरी करेंगे रविवार तक। आपको अपना डेली का खाना इस तरह से लिखना है। अब हमारी दूसरी गतिविधि है कि तालिका में नीचे दिए गए नोटों की लंबाई और चौड़ाई का अनुमान लगाए, उन नोटों को मापे और अपने माप और अनुमान में अंतर खोजे। तो जैसे आपको पता है कि नोटों की लंबाई और चौड़ाई आपको सेंटीमीटर में अनुमान के आधार पर लिखनी है और फिर उनको माप कर लिखना है। यहाँ पर हम अनुमान के हिसाब से लिखेंगे और यहाँ माप से लिखेंगे। तो दस रुपए के मोट की नोट की लंबाई लंबाई है पंद्रह सेंटीमीटर और चौड़ाई है पाँच सेंटीमीटर। इसी तरह से पचास रुपए के नोट के अनुमान लगाते हैं तो इसकी लंबाई मैं लिखती हूँ पंद्रह और चौड़ाई लिखती हूँ छः। सौ रुपये के नोट का अगर बात करें तो इसका मान लीजिए मैंने लिखा तेरह सेंटीमीटर और इसकी चौड़ाई लिखी मैंने सात सेंटीमीटर। दो सौ रुपये के नोट की हिसाब से लिखती हूँ तो दो सौ रुपये के नोट की मान लीजिए मैंने चौड़ाई लिखी है चौदह और सॉरी लंबाई लिखी है चौदह और चौड़ाई लिखी है छः सेंटीमीटर। और पाँच सौ रुपये के नोट का इसी तरह से बात करें तो चौदह सेंटीमीटर इसकी लंबाई लिखते हैं और छः सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई लिखते हैं। अब हमने दस रुपये, पचास रुपये, सौ, दो सौ और पाँच सौ के नोट को नापा और इसकी लंबाई लिखेंगे हम पहले। दस रुपये के नोट की लंबाई है तेरह पॉइंट पाँच सेंटीमीटर और चौड़ाई है छः सेंटीमीटर। इसी तरह पचास रुपये के नोट की लंबाई है तेरह पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, चौड़ाई है सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। सौ रुपये के नोट की चौदह सेंटीमीटर लंबाई है और सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर चौड़ाई है। दो सौ रुपये के नोट की चौदह पॉइंट पाँच सेंटीमीटर लंबाई है और सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर चौड़ाई है। इसी तरह पाँच सौ रुपये के नोट की पंद्रह सेंटीमीटर लंबाई है और सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर चौड़ाई है। इस तरह से आप यह तालिका पूरी करेंगे।